Hello everyone, welcome to back my channel. और आज हम लोग पढ़ने वाले हैं Class 10 के ज्योग्राफी, जो कि वीवीआई क्वेश्चन है हमारे ये बोर्ड एग्जाम के लिए, जो भी बच्चे बोर्ड एग्जाम देने वाले हैं उस दृष्टि से बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन है। जैसे कि ये मॉडल सेट में पूछा गया है, ठीक है। अगर हम मॉडल सेट में देखें तो ये क्वेश्चन पूछा गया है, और इसके अगर हम बैक में भी देखें तो इसको बहुत बार पूछा गया, मतलब क्वेश्चन बैंक में भी चेक किए हैं, मतलब ये बहुत वीवीआई क्वेश्चन है। तो चलिए हम इसको आज पढ़ने की कोशिश करने, याद करने की कोशिश करते हैं, और कैसे एग्जाम में लिखना है ये भी हम लिखें, क्योंकि हम आपको टाइपिंग करके कैसे नहीं बताएं, क्योंकि हम खुद हैंड रिटन नोट्स बनाएं। सोचिए कि कैसे लिखना है, ये मैं खुद लिख करके आपको बता रहा हूँ। तो आप, आप भी एग्जाम इसी प्रकार से लिखेंगे तो अच्छा नंबर मार्क्स, अच्छे मार्क्स मिलेंगे, मतलब फुल में फुल आपको मिलने के चांसेस ज़्यादा रहेंगे, ठीक है। तो इसीलिए आप एग्जाम में कैसे लिखेंगे इसका भी हम ख्याल रखें। तो एग्जाम में कैसे लिखना है इस चीज़ को आप देखिए, यहाँ पर सीखिए, इसी प्रकार से आप लिखिए। नहीं होगा तो आप कॉपी कलम लेके बैठिए और इसी को नोट्स बना लीजिए, जो मैं यहाँ, जो आप इस वीडियो में देख रहे हैं उसी का नोट्स बना करके लिख दीजिए, हो जाएगा। चलिए चलते शुरू करते हैं। सबसे पहला सवाल है क्या, कहता है सबसे पहला सवाल देखा है तो prarambhik jivan nirvah krishi ka varnan karen, मतलब इसके बारे में डिटेल से बताना है। तो सबसे पहले जानते हैं यार जीवन निर्वाह कृषि होता क्या है। जीवन निर्वाह कृषि होता क्या है। कृषि का मतलब जैसे कि आपको पता होगा, कृषि का मतलब होता क्या है, तो जैसे हम अगर है ना किसी खेती पर क्या करते हैं, किसी फसल का उत्पादन करते हैं तो क्या कहलाता है, कृषि कहलाता है, ठीक है। और निर्वाह, निर्वाह का मतलब होता है कि भैया आप मतलब निर्भर करना, निर्वाह का मतलब निर्भर करना, और जीवन का मतलब आपके जीवन, ठीक है। तो यहाँ पर कहने का मतलब ये है कि जो, जो भी यहाँ पर कृषि कर रहे हैं, खेती कर रहे हैं, वो अपने जीवन निर्वाह के लिए कर रहे हैं, जीवन निर्वाह के लिए कर रहे हैं, मतलब अपना जीवन को बचाने के लिए, ठीक है। अपने लाइफ में उसको, अपने लाइफ को, अपने लाइफ में ज़िंदा रहने के लिए सब इसको कर रहे हैं और कुछ नहीं। मतलब उसका उद्देश्य बेचना उचना कुछ नहीं, उत्पादन करना और अपने ज़िंदगी को बचाने के लिए खेती कर रहा है, मतलब जीवन को जीने के लिए उस, मतलब उसी पर निर्भर है। तो वही दिया है। अब अगर हम ऐसे रखेंगे प्रारंभिक, प्रारंभिक मतलब ये सबसे पहले बात ये परंपरा आज से नहीं बहुत पहले से ज़माने से चलता आ रहा है, ठीक है। तो इसीलिए इसको कहते हैं prarambhik jivan nirvah krishi भी कहते हैं। अब आइए शुरू करते हैं इसको। क्वेश्चन समझ में आ गया आप लोग को, I hope आप समझ में समझ ही गए होंगे। तो आंसर लिखना स्टार्ट करें। कहता वैसे कृषि जिसे अपने परिवार के भरण पोषण के लिए किया जाता है उसे जीवन निर्वाह कृषि कहते हैं। मतलब ये कहना चाह रहा है कि वैसे कृषि, वैसे कृषि या वैसे खेती जिसमें अपने परिवार के भरण पोषण के लिए हम लोग करते हैं उसे हम कहते हैं जीवन निर्वाह कृषि। मतलब इसमें जो किसान होगा, जो खेती करेगा, वो अपने परिवार के लिए खेती करेगा, ना कि उसको बेचने के लिए करेगा, और अपने परिवार के भरण पोषण के लिए वो करेगा, उसे वो कहते हैं जीवन निर्वाह कृषि। हाँ, ये अलग बात है कि इसे हम prarambhik jivan nirvah krishi भी कहते हैं। अब देखें अगला, अगला सवाल।
अब मैंने यहाँ पॉइंट वाइज लिखा है, तो आप लोग इसे पॉइंट वाइज लिखिएगा, एग्जाम में आपको बिल्कुल ज़्यादा मार्क्स मिलने वाले हैं, ठीक है। रामायण कथा ऐसा मत लिखिएगा। अब पहला पॉइंट कहता है ऐसे खेती पर, ऐसे खेती पर, ऐसी खेती पर हमारे देश के अधिक किसान निर्भर करते हैं। बात सही, हमारे देश में जितने भी जनसंख्या हैं, हमारे देश की जितने भी जनसंख्या, अगर उसमें हम अधिक करनी है, अगर निकाला जाए तो भैया सेवेंटी फाइव परसेंट लगभग लोग खेती करते हैं। अब खेती करते हैं यहाँ तक बात सही है, लेकिन कौन सा खेती ज़्यादा करते हैं, तो खेती जो ज़्यादा करते हैं वो जीवन निर्वाह कृषि वाला ज़्यादा खेती करते हैं, ठीक है, जीवन निर्वाह वाला कृषि ज़्यादा करते हैं। तो हम कह सकते हैं कि ऐसी जीवन निर्वाह की, यहाँ ऐसी खेती के जगह आप लिख सकते हैं कि जीवन निर्वाह कृषि जो होता है हमारे देश में अधिक प्रचलित है, हमारे देश में अधिक प्रचलित है या अधिक किसान इस पर निर्भर करते हैं। आप ऐसे भी लिख सकते हैं अपनी भाषा में, मैं समझा रहा हूँ, आप कॉपी कलम लेके बैठे तो लिखिए। मैं फिर से एक बार दोहरा रहा हूँ। कहता है कि प्रारंभिक जीवन निर्वाह कृषि में या जीवन निर्वाह कृषि हमारे देश में अधिक प्रसिद्ध है और क्योंकि यहाँ के किसान इस पर अधिक निर्भर करते हैं, इसीलिए, ठीक है। अब अगला देखें, दूसरा पॉइंट क्या है, कहते हैं इस प्रकार के खेती में खेत छोटे-छोटे होते हैं। इस प्रकार, इस प्रकार के खेती में जो खेत होते हैं वो छोटे-छोटे होते हैं, क्योंकि किसान बड़ा नहीं होता है, बड़ा किसान तो छोटा किसान होता है। तो कुछ खेत यहाँ है तो एक खेत यहाँ, एक यहाँ, एक यहाँ, एक यहाँ, एक यहाँ, एक यहाँ है, ऐसे करके ये बहुत छोटा, ये हल्का सा, ये हल्का, ये हल्का, हल्का हल्का। अब इतना खेती करेगा ये बंदा तब जाके ये कुछ ना कुछ इसको फसल का उत्पादन कर पाएगा और फिर आखिरी में अपना जीवन यापन कर पाएगा। तो फाइनली हमने यहाँ देखा कि इसका जो खेत होता है वो छोटा-छोटा होता है। और पहला मैंने देखा कि जो किसान होता है इस पर अधिक निर्भर होता है, भारतीय किसान इस पर अधिक निर्भर करते हैं क्योंकि ये भारत में बहुत ही प्रसिद्ध है, जनसंख्या अधिक है। और दूसरा खेत छोटा-छोटा या छोटे-छोटे होते हैं। और तीसरा, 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 तीसरा कहता है तीसरा कृषि के औजार भी पुराने होते हैं। कृषि के औजार पुराने होते हैं का मतलब इसी के मान लीजिए आप ये अगर खेत कर रहे हैं, खेती कर रहे हैं, तो अभी नया में ट्रैक्टर चल गया, अभी तो ट्रैक्टर चल रहा है कि नहीं चल रहा है, एकदम चल रहा है, थ्रेसर मशीन चल रहा है, बहुत सारे मशीन आ गए। लेकिन अभी भी बहुत सारे किसान हैं जो बैल से खेती करते हैं, ठीक है, बैल रखते हैं या हल रखते हैं, ठीक है, और इसके माध्यम से वो खेती करते हैं और अपने परिवार के सदस्य सभी लोग मिलजुल के खेती करते हैं, मतलब बाहर से कोई नहीं रहता है, अपने से ही सारा सब काम कर लेते हैं। तो इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि इस, इस, इस खेती में जो औजार होता है वो पुराना होता है, अभी भी पुराने होते हैं, पुराने औजार का प्रयोग करते हैं। नंबर फोर देखा जाए तो इसमें इस खेती के जो, जो किसान होते हैं वो इतना गरीब होते हैं, इतना गरीब होते हैं, निर्धन का मतलब गरीब होना, तो इतना गरीब होते हैं कि जो खेतों में उर्वरकों मतलब जो खाद होता है अधिक उपज देने वाले बीज का प्रयोग भी नहीं कर पाते हैं।
कहने का मतलब ये कि जैसे मान लीजिए बड़े बड़े किसान हैं, अगर वो खेती करते हैं तो देखिएगा वो अच्छे अच्छे खाद मतलब खाद का या उर्वरक का प्रयोग कर लेता है, लेकिन छोटे किसान को सोचना पड़ता उतना पूंजी कहाँ उसके पास है। और दूसरी बात अगर हम देखें, अगर बीज की बात करें तो एक बीज आता है, जानते हैं, एक बीज आता है जो अच्छी फसल मतलब अधिक से अधिक उपज देगा, ठीक है। अच्छी किस्म के जो बीज होते हैं जो अधिक उपज होता है उसका प्राइस ज़्यादा होता है, तो ऐसे किस्म के बीज को किसान नहीं खरीद पाता है, इससे वंचित रहता है। तो वही लिखें कि इस किसान में, इस खेती में जो किसान होते हैं वो गरीब होते हैं, इसीलिए उर्वरक मतलब खाद नहीं ले पाते हैं, अच्छे किस्म के बीज को उपयोग नहीं कर पाते हैं। आइए नंबर फाइव कहता है ऐसे किसान को सिंचाई की सुविधा भी अच्छे तरीके से मिलते हैं। मतलब ऐसे जो किसान होते हैं उसको सिंचाई की सुविधा भी अच्छे तरीके से नहीं मिलते हैं। जैसे कि मान लीजिए उसको बिजली चाहिए और भी बहुत सारे कुछ सुविधा चाहिए, नहर चाहिए, पानी के लिए कुछ भी नल नलकूप चाहिए, ये सारे चीज़ें उसको सुविधा नहीं मिल पाती है बेचारे को। और ये लास्ट पॉइंट अगर हम देखें तो लास्ट पॉइंट हमारा है कि इस खेती से वह सिर्फ अपने परिवार के भरण पोषण ही कर पाता है, बेच नहीं पाता है। I hope हमको लगता है कि आपको हम समझा पाए होंगे। तो चलिए एक बार फिर से शॉर्ट रिवीजन कर लेते हैं ताकि इस वीडियो में ही आपका क्वेश्चन याद हो जाए। तो अभी देखा हमने प्रारंभिक मतलब पहले और जीवन का मतलब जीवन और निर्वाह का मतलब भैया निर्भर करना। प्रारंभिक जीवन निर्वाह कृषि मतलब ऐसा वैसा कृषि जिसका जीवन उसी पर निर्भर है, उसके बिना उसका जीवन नहीं चल सकता है। तो उसी को मैंने शॉर्ट में लिखा, वैसे कृषि जिससे अपने परिवार के भरण पोषण के लिए किया जाता है उसे जीवन निर्वाह कृषि कहते हैं या प्रारंभिक जीवन निर्वाह कृषि भी कहते हैं। आइए देखते हैं इसके क्या लक्ष्य मतलब होते हैं ये, है ना, ठीक है। कहता है ऐसे खेती पर हमारे देश के अधिक किसान निर्भर करते हैं या अधिक प्रसिद्ध भी होते हैं। ऐसे खेती जो होता है या ऐसा की जगह आप लिख सकते हैं कि जो जीवन निर्वाह कृषि है भारत में बहुत ही प्रसिद्ध है और किसान अधिक निर्भर करते हैं इस पर। दूसरा क्यों निर्भर करते हैं, क्योंकि इसके छोटे-छोटे खेत होते हैं और छोटे-छोटे खेत होते हैं तो भैया क्या करेंगे, कोई उपाय नहीं है। अमीर, अमीर घर के तो अमीर घर का तो किसान रहेगा, अमीर किसान के पास छोटे-छोटे खेत रहेगा ना, चूँकि बेच देगा बड़ा खेत ले लेगा। लेकिन ये छोटा किसान तो इसको निर्भर रहना पड़ता है छोटे खेत पर, क्योंकि उसको जीवन यापन गुजारा करना उसी से। और बेचारा इसके पास देखिएगा तो एकदम गरीब किसान के बारे में आप तुलना कीजिएगा, उसके बारे में सोचिएगा, आपका क्वेश्चन तैयार बन के हो जाएगा। जैसे आप सोचिएगा कि अगर कोई गरीब किसान है, कोई गरीब किसान है तो उसके बारे में इमेजिन कीजिए जरा कि उस अगर बहुत गरीब किसान है तो उसका खेत क्या होगा, छोटा होगा, तभी वो गरीब किसान है। अमीर ऐसे नहीं, अमीर किसान नहीं बन सकता है।
हमने कहा ये छः पॉइंट लिखने के लिए आपको इमेजिन करना है कि गरीब किसान, क्या कौन किसान, गरीब किसान, एक दिमाग में बैठा लीजिए, क्योंकि आप लोग भी खुद किसान होंगे भैया, ऐसा नहीं कि आप लोग भी अमीर किसान हैं। तो गरीब किसान के बारे में इमेजिन कीजिए। अब क्या कीजिएगा, सबसे पहले कीजिएगा, अगर गरीब किसान होगा तो उसके पास खेत छोटा छोटा होगा, क्योंकि बड़ा खेत रहेगा तो अमीर किसान बन जाएगा। तो बोलेंगे ऐसे किसानों के पास छोटे छोटे खेत होते हैं। समझ में आई बात? आज करने का तरीका लॉजिक यही है आपका, समझने का लॉजिक यही है। और जब छोटे छोटे खेत होगा किसान के पास, ठीक है, इसका मतलब गरीब किसान है तो छोटा छोटा खेत होगा, ठीक है। और छोटे छोटे खेत में भैया मान लीजिए बहुत छोटा खेत है तो यहाँ ट्रैक्टर का तो यूज नहीं कर पाएगा, मान लीजिए ट्रैक्टर का यूज नहीं कर पाएगा, ट्रैक्टर का यूज नहीं कर पाएगा, उपयोग नहीं कर पाएगा, क्योंकि बहुत ज़्यादा छोटा खेत रहेगा तो ट्रैक्टर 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 चलने तक भी चलने चलने जितना ट्रैक्टर को जगह चाहिए चलने के लिए, घूमने के लिए, उतना भी जगह नहीं रहेगा। तो हम कहेंगे उससे भी ज़्यादा खेत छोटा होगा तभी नहीं ट्रैक्टर घूम सकता है। तो ऐसे इसको याद करने का तरीका हम बता रहे हैं। हम ये नहीं कहते कि उसका खेत इतना छोटा होगा, हो सकता है कि ट्रैक्टर ट्रैक्टर भर घूमने भर भी हो जाए, लेकिन याद करने का तरीका हमारा यही रहेगा। यही इमेजिन करेंगे अपने दिमाग में कि जो गरीब किसान होते हैं, जो गरीब किसान होते हैं उसके खेत छोटे-छोटे होते हैं, और खेत छोटे-छोटे होने के कारण ट्रैक्टर का उपयोग नहीं कर पाते हैं, ट्रैक्टर का उपयोग नहीं कर पाते हैं, ठीक है। और ट्रैक्टर का उपयोग नहीं करते इसका मतलब किसका उपयोग करते हैं, बैल का उपयोग करते हैं, हल का उपयोग करते हैं। आप ये चीज़ तो जान सकते हैं ना, बिल्कुल जान सकते हैं भैया। चलिए इसके बाद इतना, और ये इतना भी गरीब होते हैं कि ये उर्वरक का उपयोग नहीं कर सकते हैं, उर्वरक का, और आप लिख सकते हैं उर्वरक और बीज, अच्छे किस्म का जो बीज होता है जो ज़्यादा मतलब उपज देता है, इसका बीज का भी उपयोग नहीं कर पाता है, ठीक है। और तो और क्या, मान लीजिए छोटा किसान, इसके पास पानी जो होता है सिंचाई करने के लिए पानी की सुविधा, जैसे मान लीजिए बिजली के द्वारा बिजली की सुविधा इसके पास नहीं है, नलकूप की सुविधा नहीं है, नहर की सुविधा नहीं है, मतलब बहुत सारा कुछ सुविधा इसके पास नहीं होता है सिंचाई करने के लिए, ठीक है। और ये बेचारा ये क्या करता है, इस इस खेती से सिर्फ अपने परिवार के सदस्यों का गुजारा कर पाता है, भरण पोषण कर पाता है, बेच नहीं पाता है। यही है जीवन निर्वाह कृषि। तो I hope आपको समझा पाए होंगे। वीवीआई क्वेश्चन है तो इसको पढ़ लीजिए, इस वीडियो को देखिए और आपका क्वेश्चन याद हो जाएगा, ऐसा माना जाता है। ओके, तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। लेकिन जाने से पहले मैं एक बात को जरूर कहूँगा कि बच्चों हमारे इस वीडियो को इतना से इतना शेयर करो, इतना से इतना शेयर करो कि हमारे जो चैनल हैं कम से कम आप, आप अपने थ्रू से भी, कम से कम आप अपने थ्रू से भी अगर दस या बीस बच्चा अगर आप बच्चों के पास शेयर करके है ना उससे सब्सक्राइब करवा देते हैं तो आप समझिए कि इस चैनल के लिए बहुत ही सपोर्ट दे रहे हैं और प्यार दे रहे हैं। तो ये इतना ज़रूर कम से कम करें हमारे चैनल को। एक पर प्रत्येक बच्चा अगर दस से बीस अगर बच्चों तक शेयर करता है तो समझिए कि वो हमारे चैनल को सपोर्ट कर रहा है, हमें भी सपोर्ट कर रहा है और समझिए कि वो एक तरह से हमें बहुत अच्छे सपोर्ट कर रहा है। समझिए कि एक तरह से कि वो अगर हम जो हमारा फ़ी है समझिए कि वही है। आप अधिक से अधिक बच्चों को शेयर कीजिए, वही हमारा फ़ी है, वही हमारा पैसा है। क्योंकि यूट्यूब की तरफ से कुछ ना कुछ प्रचार आता है, अगर उससे हम लोग पैसा कमा लेते हैं तो समझिए उसी से उसी से हम यूट्यूब से कुछ पैसा वैसा लेकर के आप ही को हम फ्री वीडियो दे पाते हैं। अगर वो नहीं आएगा तो हम आपको ये फ्री वीडियो नहीं दे पाएंगे, क्योंकि हमें ये वीडियो देने में बहुत सारा मेहनत लगता है। तो चाहते हैं क्या अगर आप ये चैनल ग्रो करें और हम कुछ रेवेन्यू कमाएं और आपको फ्री में वीडियो दे पाएँ, तो आप अधिक से अधिक चैनल को ज़रूर शेयर करें। इतना शेयर करें कि प्रत्येक बच्चा कम से कम 20 बच्चों तक शेयर करें, पहुंचाएं और उसे जोड़ें, ठीक है, इस चैनल में। चलिए।